दोस्तों, पिछले हफ्ते ही मैंने मेरे गांव की कुछ सच्ची डरावनी कहानी आपको सुनाई थी और मैं आज फिर से आपके लिए मेरे गांव के आसपास घटी कुछ डरावनी कहानियां लेकर आया हूं। तो चलिए सीधे कहानी की ओर बढ़ते हैं। ये कहानी मुझे मेरी सिस्टर ने सुनाई थी, मेरी बहन जो कि शादी के बाद से गांव में ही रहती है, और ये कहानियां उनके गांव की सच्ची डरावनी कहानियां हैं। तो पहली कहानी कुछ ऐसी है। उनके गांव का नाम बम्बावड़े है, जो कि सातारा से कुछ तीस किलोमीटर दूर है। उनके गांव से होकर एक छोटी सी नदी गुजरती है, जो कि गांव के पास से गुजरती दूसरी एक बड़ी नदी जिसका नाम तारली नदी है, उसी का एक हिस्सा है। और गांव से गुजरती उस छोटी नदी के आसपास ही कुछ छोटे बड़े कुएं बने हुए हैं। उनके गांव की एक प्रथा है कि साल में एक बार गांव के लोग साती आसरा को भोग चढ़ाते हैं, जिसे गांव में मराठी में सात खनाची परडी ऐसा भी कहते हैं। मतलब भोग को अलग अलग सात हिस्सों में, सात खंड में विभाजित किया जाता है। तो आज की कुछ कहानियां इसी साती आसरा के बारे में है। हालांकि मैंने भी पहली बार यह नाम सुना था, तो मुझे भी ठीक से पता नहीं था कि यह साती आसरा होता क्या है, और इसलिए मैंने गांव के ही कुछ लोगों से उस बारे में जानकारी निकाली। और अब जो नहीं जानते कि यह साती आसरा क्या होता है, उन्हें बता दूं कि साती आसरा को अपने देश में अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है, और इनके पीछे हर एक गांव के, हर एक इलाके की अपनी अपनी एक कहानी है। साती आसरा का मतलब सात देवियां या सात अप्सराएं होता है। ऐसा भी कहते हैं कि मराठी में आसरा यह शब्द अप्सरा इसी शब्द से आया है। कहीं कहीं इन्हें सात जलपरियां भी कहा जाता है, और माना जाता है कि गांव के आसपास से गुजरते सभी नदी, नाले, कुएं या फिर तालाब ऐसी जगहों पर इन सात देवियों, इन सात अप्सराओं का वास होता है। कुछ लोगों का मानना यह है कि ये सात देवियां बुरी ताकतों से गांव की रक्षा करती है, पर ये साती आसरा यानी सात देवियां, सात अप्सराएं उतनी ही खतरनाक भी होती है। इन्हें परेशान करने वाले इंसान को वो अपनी चपेट में ले लेती है और फिर उस इंसान का बचना करीब करीब नामुमकिन होता है, और इसीलिए इन्हें साल में एक बार पूजा जाता है। गांव का हर एक इंसान इन्हें भोग चढ़ाता है। वो कभी वहां दिखाई नहीं देती, पर वो अलग अलग तरह से अपने वहां होने का लोगों को एहसास दिलाती है। लोगों की माने तो रात के वक्त अगर कोई किसी कुएं या फिर नदी के पास चला जाए तो उन्हें वहां उनके हंसने की, गाने की या फिर घुंघरूओं की आवाज सुनाई देती है। कभी कभी किसी नदी, किसी कुएं के पास किसी बिल्ली या फिर कुत्ते के रूप में वो नजर आती है और वहां पास आते इंसान को वहां से दूर जाने की चेतावनी देती है। और इसीलिए रात बारह बजे के बाद गांव के लोग कभी किसी नदी या कुएं के पास नहीं जाते।
कहते हैं कि रात के वक्त वो सात अप्सराएं नदी या कुएं के पानी में जल विहार करती है और अगर तब कोई वहां चला जाता है तो उसका बहुत बुरा अंजाम होता है। कुछ लोगों का यह भी मानना है कि अमावस या पूर्णिमा की रात अगर कोई इंसान किसी नदी, नाले या कुएं के पानी में डूबकर मर जाता है तो यह साती आसरा यानी ये सात अप्सराएं उसे पानी में खींच लेती है। अमावस या पूर्णिमा के दिन ये कभी-कभी दिन में भी पानी के अंदर होती है और इसीलिए ऐसे दिनों में गांव के लोग नदी या कुएं के पास नहीं जाते, वो ऐसे दिनों पर पानी से दूर ही रहते हैं। तो अब कहानी कुछ ऐसी है। मेरी बहन के गांव में हर साल की तरह पिछले साल भी साती आसरा यानी उन सात अप्सराओं को भोग चढ़ाया जा रहा था। उनके गांव के हर एक घर से नदी या कुएं के पास भोग चढ़ाया जा रहा था। तब उस रात उनके गांव का एक लड़का अपने घर से भोग चढ़ाने निकल पड़ा। वो लड़का गांव से गुजरती उस छोटी नदी के पास बने एक कुएं के पास चला गया। वहां जाकर उसने कुएं के पास भोग रख दिया और जैसे घर वालों ने बताया था उस तरह से प्रार्थना करने लगा। पर अचानक न जाने उसे क्या हो गया। वो अगले ही पल वहां नीचे जमीन पर गिर पड़ा और पास के कीचड़ में किसी जानवर की तरह लुढ़कने लगा और फिर अचानक ही वो पास की मिट्टी और कीचड़ को अपने पूरे शरीर पर मलने लगा। बहुत देर तक वो वहीं उसी कीचड़ में लेटा रहा और फिर वो अचानक एकदम से सीधा खड़ा हो गया। वैसी ही हालत में वो सीधे अपने घर चला गया। जब वो घर पहुंचा तो घर वाले उसकी हालत देख बहुत चौंक गए। उसका पूरा बदन मिट्टी और कीचड़ से भरा हुआ था। तो उन्होंने उससे पूछा कि क्या हुआ, किसी से झगड़ा वगैरह हुआ या फिर कहीं गिर विर गए थे? तो उसने अपनी गर्दन उठाते हुए उनकी ओर देखा और बस इतना ही कहा, मैं दो दिन में मरने वाला हूं, बचा सकते हो तो बचा लो। और ऐसा कहकर वो चुपचाप घर के एक कोने में जाकर बैठ गया। कुछ देर तो उन्हें कुछ समझ ही नहीं आया कि वो ऐसे क्यों बोल रहा है, पर तब उन्हें ध्यान आया कि वो तो कुएं के पास भोग चढ़ाने गया था और उन्हें समझ आ गया कि शायद साती आसरा ने यानी सात अप्सराओं ने उसे अपनी चपेट में ले लिया है, उनका उसे श्राप लग गया है और इसीलिए वो ऐसी अजीब हरकत कर रहा है। तब उसके घरवाले बहुत बुरी तरह से डर गए और वो उसी रात अपने लड़के को लेकर गांव के भगत के पास चले गए और उन्हें उनके लड़के के साथ हुए उस हादसे के बारे में बताया। तब भगत ने कहा कि आज पूर्णिमा की रात है तो रात खत्म होने दो, शायद जो भी चीज उस लड़के पर सवार है वो अपने आप ही उतर जाए और वैसे भी अब वो बहुत ताकतवर होगी तो उस पर कोई उपाय काम भी नहीं करेगा, उल्टा कोई उपाय करने से उसकी जान को खतरा हो सकता है। भगत की बात सुनकर घर वालों ने उसे गांव के ही एक मंदिर में सुला दिया, पर वो रात भर सोया नहीं। वो बस मंदिर के कोने में अपने घुटनों के बीच सर को छुपाए बैठा रहा।
जैसे वो किसी चीज से डर रहा था। उसके बाद पूर्णिमा की रात खत्म होने के दूसरे दिन भगत ने उस लड़के से पूछा कि तुम कौन हो और तुम्हें क्या चाहिए? तो उस लड़के ने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और बस इतना ही कहा कि मैं जल्द ही मरने वाला हूं। और तब भगत समझ गया कि वो जो कोई भी चीज है वो अब भी उस पर सवार है और उस लड़के की जान लिए बिना वो नहीं जाएगी। तब भगत ने उस दिन उस लड़के पर कुछ उपाय करके देखे, पर उनका उस पर जरा भी असर नहीं हुआ। वो बस एक कोने में बैठ सब देख रहा था और बार बार वो एक ही बात दोहराता रहा कि कुछ भी कर लो, पर मेरी मौत तय है, मैं जल्द ही मरने वाला हूं। आखिरकार भगत भी सारे उपाय करके थक गया। उसे पता चल गया था कि उस लड़के की जान कभी भी जा सकती है। उसके बाद उस लड़के के घर वालों ने एक तांत्रिक को भी घर पर बुला लिया। उन्होंने सोचा कहीं भूत वूत का मामला हो सकता है। तो तांत्रिक ने भी उसे देखा और अपने हिसाब से उस पर कुछ तंत्र मंत्र कर कर देख लिया, पर उस लड़के की हालत में कोई सुधार नहीं आया। वो जैसे घर आया था अब भी बिल्कुल वैसे के वैसा ही था। कोई भी उसे कुछ भी पूछता या कुछ कहता तो उसका एक ही जवाब मिलता था, मैं जल्द ही मरने वाला हूं। उसने रात घर वापस आने के बाद से न खाना खाया था और न ही एक बूंद पानी पिया था। तांत्रिक को दिखाने के बाद उसके घर वाले फिर भगत के पास चले गए। तब भगत ने उसके घर वालों को उस लड़के को लेकर किसी एक देवी के मंदिर ले जाने का सुझाव दिया, जो कि उन सात अप्सराओं में से किसी एक देवी का मंदिर था। उस मंदिर ले जाकर उस देवी की पूजा करने को कहा और उस लड़के के हाथों से देवी की आरती करवाकर देवी से माफी मांगने को कहा। भगत की माने तो यह आखिरी उपाय था जिससे शायद उस लड़के की जान बच सकती थी। अब मैं उस मंदिर का नाम यहां नहीं बता सकता क्योंकि नाम बताने से मुझे मना कर दिया है। तो उसी वक्त भगत के कहने के मुताबिक उस लड़के के घर वाले उसे लेकर निकल पड़े। वो लड़का रास्ते भर भी चुपचाप बैठा रहा, जैसे कि वो जानता था कि उसे कोई बचा नहीं सकता। पर उसके घर वालों को एक आखिरी उम्मीद थी कि शायद अगर उस देवी ने उसे माफ कर दिया तो वो बच जाएगा। और वो सब दूसरे दिन सुबह उस मंदिर पहुंच गए। जब वो वहां पहुंचे तब कुछ ही देर में देवी की पूजा शुरू होने वाली थी। तो उन्होंने जाकर मंदिर के पुजारी को उस लड़के के बारे में और उसके साथ हुई उस घटना के बारे में बताया। पुजारी ने उनकी बात सुनकर उस लड़के के लिए एक अलग से पूजा की तैयारी करना शुरू किया। वो लड़का तब भी उस मंदिर के कोने में बैठा हुआ था। सारी तैयारियां होने के बाद पुजारी ने उसे आगे बुलाया, पर वो अपनी जगह से हिलने को राजी नहीं था।
आखिरकार उस लड़के के घर वाले उसे जबरदस्ती पकड़कर देवी के सामने लेकर चले गए। पुजारी ने किसी घर वाले के हाथ में पूजा की थाली दे दी और फिर उस लड़के को और उसके घर वालों को उस देवी की आरती करने को कहा और उसके बाद देवी से माफी मांगने को कहा। उसके घर वालों ने किसी तरह उस लड़के के हाथ में थाली पकड़ा दी और तब उन्हें झटका सा लगा। और जब वो आरती कहना शुरू ही करने वाला था, अगले ही पल वो लड़का नीचे फर्श पर गिर पड़ा। वो आरती कहने से पहले ही मर चुका था। उसके बाद उसके घर वालों ने उसे उठाने की बहुत कोशिश की, पर कुछ पल में ही उसकी सांस पूरी तरह से रुक गई थी और उसने उसी जगह अपनी जान छोड़ दी। दोस्तों, पता नहीं कि सच क्या है। आखिर तक किसी को कुछ पता नहीं चला कि उस लड़के को क्या हुआ था। कुछ लोगों का यह भी मानना था कि उसे अस्पताल लेकर जाते तो शायद वो बच भी जाता, पर उस लड़के की जैसी हरकतें थी उनका यही मानना था कि उसे कोई डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता। तो दूसरे कुछ लोगों की माने तो हर साल की तरह साती आसरा यानी सात देवियों को जो भोग चढ़ाया जाता है वो सात अलग अलग हिस्सों में, सात अलग अलग खंड में चढ़ाया जाता है। पर उस मरने वाले लड़के के घर वालों ने जाने अनजाने में बस पांच हिस्सों में साती आसरा को भोग चढ़ाया था और इसीलिए उस लड़के पर देवी का कोप हुआ था। उन देवियों का उसे श्राप लगा था और इसीलिए उसे कोई भी बचा नहीं पाया। अब ये दूसरी कहानी दो दोस्तों की कहानी है। ये घटना मेरे अंकल के गांव के बाहर एक रास्ते के किनारे घटी एक सच्ची डरावनी घटना है, जिसे मैंने कहानी में रूपांतरित किया है। उनके गांव का नाम वेचले है, जो कि सातारा से कुछ सात या आठ किलोमीटर दूर है। साल 2013 की गर्मियों के दिन थे। उनके गांव के दो लड़के तब दूसरे किसी गांव में क्रिकेट का टूर्नामेंट खेलने चले गए थे। एक का नाम था नीलेश और दूसरे को गांव में नाना कहकर बुलाते थे। अब टूर्नामेंट खत्म कर और दोस्तों के साथ पार्टी कर वो दोनों अपने गांव वापस आने निकल पड़े। उन्हें वापस अपने गांव आते आते बहुत रात हो गई थी। तब दोनों साइकिल चलाते हुए आ रहे थे। उनके गांव के पास से उरमुड़ी नाम की एक छोटी सी नदी गुजरती है। तब नाना को बीच रास्ते में ही बहुत जोर की टॉयलेट आई और तब नाना ने साइकिल को जगह पर ही रोक दिया और वहीं रास्ते के किनारे जाकर खड़ा हो गया। अब नाना जहां टॉयलेट करने खड़ा था उसके आगे ही एक थोड़ी गहरी जगह थी। वो जगह कुछ 10 से 15 फीट गहरी थी और वहीं से थोड़ा आगे नदी का पानी बह रहा था। उन दिनों गर्मियों का मौसम था तो इसीलिए नदी में ज्यादा पानी नहीं था। तो नाना जब वहीं खड़ा होकर टॉयलेट कर रहा था तब अचानक उसका मोबाइल बज उठा। उसके मोबाइल पर किसी का मैसेज आया था। उसने टॉयलेट करते हुए ही अपनी जेब से मोबाइल निकालने की कोशिश की और उसी चक्कर में मोबाइल उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर पड़ा तो नाना के मुंह से निकल गया, अबे यार, क्योंकि मोबाइल वहां से सीधे 10-15 फीट नीचे गहराई में जाकर गिर पड़ा था। अब अंधेरा तो था, पर चांदनी रात की वजह से आसपास ठीक ठाक नजर आ रहा था। तो नीलेश ने उससे पूछा कि क्या हुआ, तो नाना बोला, अरे मोबाइल हाथ से फिसल कर नीचे गिर गया है, तो यहीं रुक, मैं नीचे जाकर मोबाइल लेकर आता हूं। और ऐसा कहकर नाना आसपास की झाड़ियों को पकड़ते हुए नीचे उतर गया। तब नीलेश ने साइकिल को साइड में खड़ा कर दिया और ऊपर से झुककर नीचे देखने लगा। तभी नीलेश को अचानक ही पीछे साइकिल की घंटी सुनाई दी। नीलेश उस आवाज को सुन कुछ सेकंड्स के लिए चौंक गया और उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई नहीं था। साइकिल अपनी जगह पर ही खड़ी थी। उसने वापस अपने सामने देखा तो नाना किसी भूत की तरह बिल्कुल उसके सामने आकर खड़ा हो गया था। उसे सामने ऐसे खड़ा देख नीलेश को झटका सा लगा और तब नीलेश ने पीछे हटते हुए उससे पूछा, अ, अरे क्या हुआ, मोबाइल मिला? नाना ने जवाब दिया, हाँ, चल अब घर चलते हैं। और इतना कहकर नाना साइकिल के पास जाकर खड़ा हो गया। इस बार नीलेश ने साइकिल निकाली और पेडल मारते हुए वो रास्ते से चलाने लगा। नाना साइकिल के पीछे कैरेज पर बैठा हुआ था। नीलेश तब उससे टूर्नामेंट के बारे में बातें किए जा रहा था, पर तब नीलेश ने महसूस किया कि नाना जब से उस जगह से ऊपर आया है वो पहले जैसे बात नहीं कर रहा। नाना नीलेश की हर बात का बस हम्म ऐसे करके जवाब दे रहा था, बाकी वो चुपचाप बैठा हुआ था। नीलेश ने एक दो बार कुछ सवाल कर कर भी देख लिए, पर नाना ने उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। और तब नीलेश ने कहा, अरे नाना, तेरे मोबाइल से मेरे घर पर एक फोन लगाना। लेकिन उसे फिर भी पीछे से कोई जवाब नहीं आया। उसे अभी तक यही लग रहा था कि नाना उसके पीछे बैठा हुआ है और अगले पल उसे वो साइकिल एकदम से हल्की लगने लगी। तो नीलेश ने उसी जगह साइकिल को रोक दिया और अपने पीछे देखा तो नाना साइकिल के पीछे नहीं था। उसे थोड़ा अजीब लगा क्योंकि उसने तो नाना को पीछे बैठते देखा था, लेकिन अब वो वहां कहीं नहीं था। तो नीलेश को लगा शायद नाना बात करते करते कहीं बीच में तो नहीं उतर गया। तो नीलेश फिर से नाना को आवाज देते हुए उसी रास्ते से पीछे पीछे जाने लगा, पर उसे नाना न कहीं दिखाई दे रहा था और न ही उसका कोई जवाब आ रहा था। आखिरकार नाना को ढूंढते हुए नीलेश फिर उस जगह पर आ पहुंचा जहां नाना नीचे नदी के पास उतरा था और उसने फिर से नाना को आवाज दी, नाना, ए नाना, कहाँ है रे तू? और तब उसे नाना का जवाब आया, नीलेश, नीलेश मुझे बचा ले यार, मुझे बचा ले। नीलेश ने अपने आसपास देखा पर आसपास तो नाना कहीं नजर नहीं आ रहा था। तो उसने फिर से आवाज दी, अबे नाना, अबे किधर है तू? तो उसे फिर से वही आवाज आई, नीलेश, नीलेश मुझे बचा ले यार, मुझे बचा ले, मैं, मैं मरने वाला हूं। और तब नीलेश को महसूस हुआ कि वो आवाज उसी जगह से आ रही है जहां नाना कुछ देर पहले नीचे उतरा था। और फिर नीलेश ने भी डरते हुए वहां उन झाड़ियों के बीच से झुककर नीचे देखा तो वहां का नजारा देख उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई। डर की वजह से उसकी नस नस कांप उठी। वहां नीचे एक बूढ़ी औरत अपने पैर फैलाकर बैठी हुई थी और नाना का सर उसकी गोद में था। वो बूढ़ी औरत नाना के सर को सहला रही थी। नाना किसी मरे हुए इंसान की तरह वहां पड़ा हुआ था और बीच बीच में ही वो अपने पूरे बदन को जोर जोर से झटक रहा था। वो देख नीलेश की हालत भी खराब हो गई। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि अब क्या करूं और नाना को कैसे बचाऊं। और अगले ही पल उस बुढ़िया ने नाना के सर को अपने एक पैर के नीचे दबाते हुए नीलेश की ओर देखा। नीलेश वो देख पसीना पसीना हो गया और फिर उस बुढ़िया ने कहा, आ हाँ ना, बचा ले अपने दोस्त को, हाँ हाँ ना, नीचे आ। और उस बुढ़िया की वो बात सुनकर नीलेश वहां से भाग खड़ा हुआ। उसने किसी तरह साइकिल उठाई और तेजी से गांव की ओर भागने लगा, पर कुछ ही पल में उसे वो साइकिल बहुत हेवी लगने लगी, जैसे कोई साइकिल पर पीछे बैठा हुआ था। नीलेश ने एक दो बार जोर लगाकर पैडल मारा, पर साइकिल और भी भारी होती चली जा रही थी। और फिर उसने मुड़कर पीछे देखा तो साइकिल के पीछे कैरेज पर नाना बैठा हुआ था और वो उसे देख अजीब तरह से हंस रहा था। वो देख नीलेश समझ गया कि अभी तक जो उसके साथ हो रहा था वो कोई भूतिया अनुभव है और नाना यहां है ही नहीं। उसने साइकिल को वहीं छोड़ दिया और गिरते पड़ते हुए वो वहां से भागने लगा। उसने भागते भागते पीछे मुड़कर देखा, पर पीछे वो साइकिल रास्ते के बीच में पड़ी हुई थी और वहां कोई नहीं था। नीलेश भागते हुए ही अपने गांव चला गया। जैसे ही वो गांव के अंदर पहुंचा, भूत भूत ऐसे चिल्लाते हुए ही वो नाना के घर चला गया। नीलेश की आवाज सुनकर लगभग सारा गांव जाग चुका था। नाना के घर जाकर उसने हाँफते हुए ही उसके घर वालों को वो घटना बताई। लोग भागकर ही अपने घरों से बाहर निकले और हाथ में जो भी मिला वो लेकर उस नदी के ओर चले गए। जब वो वहां पहुंचे तब नीलेश ने उन्हें वो जगह दिखाई जहां उसने नाना को उस बुढ़िया की गोद में देखा था। लोगों ने नीचे जाकर ढूंढा तो नाना वहीं पत्थरों के बीच बेहोश पड़ा हुआ था और तब उसका बदन आग की तरह जल रहा था। उसे बहुत तेज बुखार था और वो बार बार अपने शरीर को झटक रहा था। तब लोग उसे जल्दी से सरकारी अस्पताल लेकर चले गए। नाना की हालत देखने के बाद यहाँ नीलेश भी बहुत बीमार पड़ चुका था। उसने तो खाना पीना तक छोड़ दिया था। उस सदमे से उभरने में उन्हें करीबन चार से छह महीने लगे।
नाना को तो ज्यादा कुछ याद नहीं था, पर नीलेश ने वो सब अपनी आंखों से देखा था, तो वो नाना से ज्यादा डरा हुआ था। असल में नदी के उस पार का हिस्सा एक दूसरे गांव का मरघट था और वो जगह ऐसी थी जहां अस्थियों का विसर्जन किया जाता था, जहां मरे हुए लोगों का पिंडदान किया जाता था। नाना ने जल्दी जल्दी में इस बात को नजरअंदाज कर दिया था कि वो किस जगह पर खड़ा है और उसी का खामियाजा उसे भुगतना पड़ा। वो आज भी उस नदी के पास जाने से डरता है और आज भी वहां से गुजरते हुए उसकी नजर अपने आप ही नदी के किनारे चली जाती है। दोस्तों, ये तीसरी कहानी उसी गांव की है जहां पहले वाली कहानी में एक लड़के की मौत हुई थी। ये कहानी साल 2000 या साल 2001 के बीच की है, जब मेरी बहन की नई नई शादी हुई थी और उसे गांव जाकर बस कुछ ही महीने या शायद साल हुआ था। और अब जैसे कि हर गांव में मेला लगता है, तो उनके गांव में भी हर बार की तरह मेला लगा हुआ था और उस दौरान गांव के कुलदेवी या कुलदेवताओं की पूजा की जाती है। गांव-गांव में जगराता का माहौल होता है, भजन कीर्तन गाए जाते हैं और भगवान की पूजा की जाती है। तब उस दिन भी आसपास के कुछ गांवों से कुछ लोग भजन सुनने उनके गांव आए हुए थे। वैसे तो ऐसे दिनों में बहुत से लोग आवाजाही करते हैं, पर जिनके साथ ये हादसा हुआ था वो कुछ चार या पांच लोग थे और उनके साथ एक सात या आठ साल का छोटा लड़का भी था। उन्हें उस गांव भजन कीर्तन कर और खाना खाकर निकलने में बहुत रात हो गई थी। अब ज्यादातर गांव एक दूसरे से ज्यादा दूर नहीं होते थे, तो पुराने लोग चलकर या फिर साइकिल से ही एक गांव से दूसरे गांव चले जाया करते थे। वो लोग भी उस रात चलकर अपने गांव जा रहे थे। गांव के बाहर जाने वाला रास्ता उसी गांव से गुजरती एक नदी के पास से होकर गुजरता था। अब चांदनी रात थी तो रास्ता साफ साफ दिखाई दे रहा था और जब वो सब रास्ते से जा रहे थे तब वो छोटा लड़का बार बार पीछे मुड़कर देख रहा था, पर उनमें से किसी ने भी उस बात को नोटिस नहीं किया और तभी उन्हें पीछे से घुंघरूओं की आवाज सुनाई दी। वो सब अपनी जगह पर ही रुक गए। अब वो चार पांच लोग थे तो उन्हें उस आवाज को सुन ज्यादा डर तो नहीं लगा, लेकिन फिर भी उन्होंने पीछे मुड़कर देखा। उनके पीछे रास्ते के किनारे एक औरत खड़ी थी। उन्होंने उस औरत से पूछा कि इतनी रात को यहाँ ऐसे अकेले क्यों खड़ी हो? तो उस औरत ने जवाब दिया कि उसे अपने गांव जाना है, पर उसे अकेले आगे जाने से डर लग रहा है। तब उस औरत के उस जवाब की वजह से किसी को भी उस पर जरा भी शक नहीं हुआ। उन्हें लगा कि शायद ये औरत भी मेले की वजह से यहाँ गांव आई होगी और डर के मारे यहीं रुक गई होगी। तो उन्होंने उस औरत को उनके साथ साथ चलने को कहा।
वो भी उनके पीछे पीछे पैदल चलते हुए जाने लगी। वो बच्चा अब उन सब लोगों के आगे आगे चल रहा था और वो औरत उन सब के पीछे चल रही थी। वो लोग आपस में बात करते हुए जा रहे थे तो उनका और किसी बात पर ज्यादा ध्यान नहीं था। वो छोटा लड़का अब भी बार बार पीछे मुड़कर देख रहा था। वो उस औरत को ही देख रहा था। पर कुछ देर बाद उनमें से एक आदमी के ध्यान में वो बात आ गई कि बच्चा बार बार पीछे मुड़कर देख रहा है और उसने बच्चे के हाथ को पकड़ते हुए उससे पूछा, अरे क्या हुआ तुझे, तू बार बार पीछे क्यों देख रहा है? और तब उस बच्चे ने एक बार फिर से पीछे मुड़कर देखा और अचानक ही वो उसी जगह पर रुक गया। उस बच्चे ने आदमी की बात का कोई जवाब नहीं दिया और तब उस औरत ने थोड़ा आगे बढ़ते हुए ही कहा, शायद चलकर थक गया होगा, लाओ मैं उसे उठा लेती हूँ। और ऐसा कहते हुए उस औरत ने बच्चे को उठाकर अपने हाथ में ले लिया। तब वो बच्चा औरत के कंधे पर ऐसे पड़ा हुआ था जैसे वो सो रहा हो। असल में वो सो रहा था या उस पर औरत का कुछ असर था, ये बात तब किसी के ध्यान में नहीं आई। वो लोग फिर से आपस में बात करते हुए चलने लगे और वो औरत उस बच्चे को लेकर उनके पीछे पीछे जा रही थी। थोड़ा और दूर जाने के बाद उसी आदमी ने यह महसूस किया कि शायद उनके पीछे वो औरत चल नहीं रही और उसने झट से पीछे मुड़कर देखा। पीछे देख सारे के सारे लोग हैरान रह गए। उनके पीछे कोई नहीं था। वो औरत उस बच्चे के साथ अचानक ही कहीं गायब हो चुकी थी। वो सभी लोग बहुत बुरी तरह से डरे हुए थे और फिर उस बच्चे को आवाज देते हुए जोर जोर से पुकारने लगे और वहीं आसपास उसे ढूंढने लगे। वो समझ नहीं पा रहे थे कि वो औरत अचानक कहाँ गायब हो गई। तभी किसी ने बीच में ही कहा, हम नदी के पास वाले रास्ते पर हैं, तो हमें नदी के पास जाकर देखना चाहिए, क्योंकि रात के वक्त नदी में डूबकर मरने वाले लोगों की आत्माएं पानी से बाहर आती है। और उसकी बात सुनकर वो सभी दौड़कर ही नदी के पास चले गए। जब वो वहां पहुंचे तो बच्चा पानी के बाहर किनारे पर ही पड़ा हुआ था और एक सफेद परछाई नदी के बीचों बीच पानी के अंदर उतर रही थी। वो धीरे धीरे पानी के अंदर जा रही थी। उन्हें पता नहीं था कि वो बच्चा कैसे बच गया, पर वो लोग जल्दी से उसे उठाकर वहां से निकल गए। जब उस बच्चे को होश आया तो उसने बताया कि जब वो उनके साथ साथ चल रहा था तो उसने उस औरत को पानी के बाहर निकलते हुए देखा था और वो औरत उसे बार बार इशारा करते हुए उसके पास बुला रही थी और इसीलिए वो लड़का बार बार पीछे मुड़कर देख रहा था। तब उन लोगों का मानना था कि शायद साती आसरा मतलब उन सात अप्सराओं ने उस बच्चे की जान बचाई थी और इसीलिए वो आत्मा बच्चे को पानी के अंदर नहीं ले जा सकी।
उसके कुछ दिनों बाद उन्हीं में से एक आदमी ने जहां वो घटना हुई थी उस गांव के लोगों से उस हादसे के बारे में बात की। तब उसे पता चला कि उस औरत की उसी नदी के पानी में डूबकर मौत हो गई थी। एक दोपहर वो औरत उसी नदी के पास कपड़े धोने के लिए चली गई थी। तब वहां गांव की और भी कुछ औरतें कपड़े धो रही थी और उनका कहना था कि मरने वाली औरत उस दिन किसी बड़े से पत्थर के पास पानी में अपना एक पैर रखकर कपड़े धो रही थी और वो अचानक ही पानी के अंदर ऐसे चली गई जैसे किसी ने उसे पानी में खींच लिया हो। तब उन्हें न वहां कोई जानवर दिखाई दिया और न ही कोई अजीब चीज नजर आई। पर कुछ देर में ही नदी के बीच में एक छोटा सा पानी का बवंडर सा बन गया था और उसके बाद वो औरत वापस ऊपर नहीं आई। गांव के लोगों ने और पुलिस ने भी उसकी खोजबीन की पर उसकी लाश कहीं नहीं मिली। वो हमेशा के लिए उसी पानी में समा गई थी। ये कहानी एक काल्पनिक कहानी है। भले ही ये कहानी मैंने सुनी एक घटना पर आधारित है, पर इसके बारे में मेरे पास ज्यादा जानकारी नहीं है। ये बस एक घटना थी जिसे मैंने कहानी का रूप दिया है। असल में वो घटना कुछ ऐसी थी कि हमारे गांव के आसपास ही एक औरत को बहुत साल से बच्चा नहीं हो रहा था और फिर बच्चा पाने की जिद में उसने एक बहुत ही खतरनाक तरीका अपनाया और उसके बाद उसे बच्चा तो हुआ, पर वो बच्चा अपने साथ साथ उसकी मां के लिए और कई आफतें लेकर आया। और इसी घटना को लेकर मैंने एक कहानी लिखी है। ये कहानी शुरुआत में शायद डरावनी न लगे, पर कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ेगी डर भी बढ़ता चला जाएगा। तो ये कहानी छाया की है। छाया और उसका पति नागेश एक छोटे से गांव में रहा करते थे, जो कि बहुत ही पिछड़ा इलाका था। वहां ज्यादातर पिछड़े और गरीब लोग रहा करते थे। छाया तब आसपास के गांव में जाकर बड़े अमीर लोगों के घर बर्तन मांजती थी और नागेश उसी गांव में या आसपास के गांव में जो भी छोटा मोटा काम मिलता वही कर लेता था। छाया और नागेश की शादी को अब नौ साल हो चुके थे और इतने सालों बाद भी उन्हें कोई बच्चा नहीं था। उस वजह से गांव की औरतें, बड़े बुजुर्ग लोग आते जाते उसे ताने दिया करते थे। वो एक ऐसे समाज में रहती थी जहां बच्चा होना औरत का सम्मान माना जाता है और अगर किसी वजह से किसी को बच्चा न हो तो उस औरत को बांझ, कुल्टा ऐसे नामों से पुकारा जाता है। उसे जब भी कोई बच्चे को लेकर ताना देता तो वो रात रात भर रोया करती थी और अपने पति नागेश से बच्चे की मांग करती थी। पर नागेश भी अब उसकी बातों से तंग आ चुका था। वो चिढ़कर ही उसकी बात का जवाब देता था। कभी कभी तो गुस्से में वो उस पर हाथ भी उठा देता था और तब छाया बस रोती रहती थी।
ऐसे ही एक दिन वो हमेशा की तरह एक घर बर्तन मांजने चली गई थी। तब घर में बस घर का मालिक था, जो कि बहुत ही खड़ूस और गंदा दिमाग था, जिसकी उम्र पचास से पचपन के करीब थी। छाया असल में तब उसके घर जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि वो जानती थी कि उस आदमी की उस पर बुरी नजर है। पर छाया की मजबूरी थी। वहां कुछ दो चार ही घर थे जहां वो काम किया करती थी और उसे पैसे भी बहुत कम मिलते थे। और अगर गलती से भी किसी दिन छुट्टी कर लो तो फिर पैसे देते वक्त वो लोग बेवजह बहस करके ज्यादा पैसे काट लेते थे। तो वो उस घर के अंदर चली गई और बर्तनों को बाहर लाकर एक नल के पास ही बर्तन मांजने लगी। तब वो आदमी उसे देख अपने घर की चौखट में बैठ गया। वो बस छाया को घूरे चला जा रहा था। तब उस आदमी ने बीच में ही छाया से कहा, मुझे खुश कर दे, तुझे मालामाल कर दूंगा, दुगने से भी ज्यादा पैसे दूंगा। पर छाया ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और वो बस बर्तन धोने में लग रही। पर छाया के जवाब न देने की वजह से उस आदमी की हिम्मत और बढ़ गई और वो उठकर खड़ा हो गया। एक नजर उसने इधर उधर देखा कि आसपास कोई है तो नहीं, और फिर वो छाया की ओर चला गया। छाया के पीछे खड़े होकर उसने कहा, देख आज घर में कोई नहीं है, बस कुछ ही देर की तो बात है, एक बार हाँ कर दे, फिर तुझे जिंदगी भर किसी और के घर जाकर बर्तन मांजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ऐसा कहकर उसने छाया की पीठ को हाथ लगाने की कोशिश की। छाया अपना बदन चुराते हुए थोड़ी आगे खिसक गई। वो अच्छी तरह से जानती थी कि ये बड़े अमीर लोग हैं, अगर ये चाहे तो भगवान को भी खरीद ले। और छाया भी तब कोई झगड़ा नहीं चाहती थी, क्योंकि झगड़ा करती भी तो क्या, उसका ही नाम खराब हो जाता और ऊपर से कोई उसे काम भी नहीं देता। तो वो बस अपना काम खत्म कर चुपचाप वहां से जाना चाहती थी। पर जब छाया थोड़ा आगे खिसक गई तो उस आदमी ने गुस्से में ही कहा, किस बात का घमंड है तुझे, बांझ उल्टा कहे कि मैं जानता हूं कि तुझे बच्चा चाहिए, एक बार मेरे साथ चल, तुझे बच्चा ना दिया तो फिर बोलना, पैसे भी मिलेंगे और बच्चा भी। और ऐसा कहते हुए उस आदमी ने फिर से उसे पीठ पर छूने की कोशिश की और तभी बाहर गेट के पास खड़ी एक बुढ़िया उस आदमी पर चिल्लाई, पीछे हट, पीछे हट कुत्ते, अपना हाथ हटा। बुढ़िया की आवाज सुनकर वो आदमी डरकर पीछे हट गया। छाया भी दौड़कर ही गेट के पास चली गई। तो वो आदमी फिर गुस्से में बोला, अरे जा जा, बांझ की बांझ ही रहेगी तू, तुझे कभी बच्चा नहीं होगा देख। और उसकी बात सुनकर वो बुढ़िया फिर से उस पर चिल्लाई, अबे जा, तू क्या बच्चा देगा, तेरी खुद की औलाद आधी पागल है, जैसा बाप वैसा बेटा।
उस बुढ़िया की बात सुनकर वो दोनों भी चौंक गए थे, क्योंकि वो दोनों भी उस बुढ़िया के बारे में जानते नहीं थे, पर वो बुढ़िया उसके बारे में अच्छी तरह से जानती थी। और ऐसा कहकर वो बूढ़ी औरत अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसे घूरते हुए आगे चली गई। छाया भी अब उस बुढ़िया के पीछे पीछे जाने लगी। कुछ थोड़ी दूर जाने के बाद छाया ने उस बुढ़िया को रोकते हुए पूछा, आप कौन हो? आपको कभी इस गांव में नहीं देखा। तो बुढ़िया ने कहा, मैं, मेरा कोई नाम नहीं है, सालों से बस गांव-गांव घूमती चली आ रही हूं। आज इस गांव तो कल किसी और गांव, मेरा कोई घर कोई ठिकाना नहीं है। उस बूढ़ी औरत की बात सुनकर छाया उसे अपने घर लेकर चली गई। उसे खाना खिलाया और बातों बातों में छाया ने उसे अपने अतीत के बारे में बताया कि कई सालों से बच्चा न होने की वजह से वो कितनी परेशान रहती है। तब उस बूढ़ी औरत ने धीरे से उसकी ओर बढ़ते हुए पूछा, तुझे बच्चा चाहिए? तब छाया ने झट से हाँ कहा। तो बुढ़िया उठकर उसके घर के बाहर चली गई। एक नजर सब तरफ आसपास देखा और छाया को अपने पास बुलाते हुए उसके कान में कुछ कहा। उस बुढ़िया की बात सुनकर छाया के चेहरे का जैसे रंग उड़ गया। उसके चेहरे पर हर तरफ डर फैल गया था। और तब उस बूढ़ी औरत ने कहा, देख, तुझे बच्चा चाहिए तो तुझे यह करना होगा, पर इसका अंजाम क्या होगा मुझे पता नहीं, पर तेरी इच्छा जरूर पूरी हो जाएगी। और यहाँ आसपास कोई भी न होते हुए मैंने इस बात को तेरे कान में कहा है, वो इसीलिए क्योंकि ऐसी बातें हवा में भी फैल जाती है। और उतना कहकर वो बुढ़िया वहां से चली गई, जैसे वो हमेशा एक जगह से दूसरी जगह जाया करती थी। पर उस बुढ़िया की बात सुनकर छाया और ज्यादा परेशान हो गई थी। एक तरफ तो वो अपना खुद का बच्चा चाहती थी, पर दूसरी तरफ उस बुढ़िया ने उसे जो बात बताई थी वो इतनी डरावनी और इतनी खतरनाक थी कि उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। बुढ़िया के जाने के बाद भी छाया रात भर बच्चे के बारे में सोच रही थी। उसी रात उसका पति नागेश पीकर ही घर आया था। वो आकर सीधे बिस्तर पर लेट गया। तब छाया ने नागेश को उस बुढ़िया की बात सुनानी चाहिए, पर नागेश पूरे होश में था ही नहीं। वो बार बार छाया को झटक रहा था और आखिर गुस्से में आकर वो छाया के ऊपर गिर पड़ा और उसने अपनी भूख को मिटा लिया। छाया ने जब फिर से उसे कुछ कहना चाहा तो नागेश ने उसकी बात सुनने से पहले ही उसे जोर का धक्का दे दिया और उसे एक जोर का थप्पड़ लगा दिया। तब छाया को बहुत बुरा लगा और उसे अपने आप पर भी बहुत गुस्सा आया। एक बार तो उसे ऐसा भी लगा कि इससे अच्छा तो वो उस आदमी के साथ सो जाती, वो इतना बुरा तो व्यवहार नहीं करता। उसके बाद वो बस यही सोच रही थी कि ये सब उसे बच्चा न होने की वजह से हो रहा है।
अगर उसे बच्चा होता तो कोई उससे ऐसे पेश ना आता, हर कोई उससे इज्जत से बात करता। नागेश भी इसलिए उसे अपने से दूर रखता है। और तब उसके दिमाग में बुढ़िया की वो बात घूमने लगी और फिर छाया ने निर्णय लिया कि अब कुछ भी हो जाए वो बच्चा पाकर रहेगी। उस रात उसने नागेश के सोने का इंतजार किया। वैसे भी नागेश पीकर घर आया था तो बिस्तर पर लेटते ही वो जैसे बेहोश सा हो गया था। छाया ने उठकर नागेश की ओर देखा, वो खर्राटे भरने लगा था। तो फिर छाया धीरे से उठकर खड़ी हो गई। वहीं पास पड़ी एक छोटी छुरी को लेकर उसने उसे अपने कमर में छुपा दिया और वो अपने घर के बाहर निकल पड़ी। आसमान साफ था, हर तरफ चांद की सफेद रोशनी फैली हुई थी। उस रोशनी में छाया ने हर तरफ अपनी नजर घुमाई। उस आधी अधूरी रोशनी में जहां तक उसकी आंखें देख पा रही थी वहां तक कोई इंसान नजर नहीं आ रहा था। बस दूर किसी बस्ती से कुत्तों के भौंकने की आवाजें आ रही थी। पर अब उसे किसी बात से डर नहीं लग रहा था। उसे जैसे किसी बात से फर्क ही नहीं पड़ रहा था। छाया ने अपने आप से ही एक तरह का निश्चय कर लिया था और वो एक एक कदम आगे बढ़ने लगी। वो उनके गांव के ही करीब एक नदी की ओर बढ़ती चली जा रही थी। आखिरकार वो एक नदी के पास पहुंच गई। वहां अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी, जैसे बहुत से जानवर एक साथ ही चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे। पर वो बिल्कुल भी डरी नहीं। आगे बढ़ते हुए उसने उस नदी में छलांग लगा दी और तैरते हुए नदी के उस पार चली गई। उस पार जाते ही उसने अपने चेहरे से पानी को अपने हाथों से पोंछ लिया। एक बार अपने कमर के पास हाथ से छूकर देखा कि छुरी अपनी जगह पर है या नहीं, और फिर अपनी नजर उठाकर सामने देखा। सामने सब तरफ बड़े बड़े सफेद पत्थर पड़े हुए थे। सफेद पत्थर जो कि बच्चों को दफनाने के बाद उनकी कब्र पर रखे जाते हैं। वो देख ऐसा लग रहा था जैसे वो पत्थर उन्हें बाहर आने से रोकने के लिए बाहर रखे हुए हो। पर छाया को तो जरा भी होश नहीं था। वो पागलों की तरह हर एक पत्थर के पास जाकर कुछ ढूंढ रही थी, हर एक पत्थर को छूकर देख रही थी। और फिर कुछ पत्थरों को छूकर देखने के बाद वो जाकर एक पत्थर के पास रुक गई, जो कि अभी हाल के दिनों में ही रखा हुआ लग रहा था। मतलब वहां किसी बच्चे की लाश को दफनाए ज्यादा वक्त ज्यादा दिन नहीं हुए थे। और फिर छाया ने पागलों की तरह उस पत्थर के पास से मिट्टी को हटाना शुरू कर दिया। पहले तो उसने अपने कमर से उस छुरी को निकाला और उसी से जमीन को खोदना शुरू किया, पर उससे रहा नहीं जा रहा था। तो फिर उसने अपने हाथों से ही मिट्टी को हटाना शुरू किया। वो इतनी जोर से मिट्टी को हटा रही थी कि उसकी उंगलियों के नाखून तक टूट चुके थे। उंगलियों से खून निकल रहा था, पर उसे जरा भी होश नहीं था कि वो क्या कर रही है। आखिरकार बहुत सारी मिट्टी हटाने के बाद उसके हाथ को बच्चे का सर महसूस हुआ। वो देख छाया ने और तेजी से ऊपर की मिट्टी हटाना शुरू किया और उस मरे हुए बच्चे की लाश को वहां से बाहर निकाला। उस बच्चे को देख वो जोर जोर से रोने लगी, जैसे कि वो उसका ही बच्चा हो।
बहुत देर तक छाया उस मरे हुए बच्चे की लाश को एक मां की तरह अपने सीने से लगाए हुए बैठी थी। फिर न जाने कब उसे होश आया कि उसे बुढ़िया के कहने के मुताबिक सब करना है, और फिर उसने रोते हुए ही उस बच्चे को अपनी गोद से नीचे जमीन पर रख दिया। वहीं पड़ी छुरी को उठाकर उसने उस बच्चे की एक उंगली काट ली और उसे निगल गई। कुछ पल के लिए उसे उल्टी जैसा महसूस हुआ, पर फिर भी अपनी आंखें बंद कर वो उस मांस के टुकड़े को अपने गले से नीचे उतार रही थी। उसकी आंखों में फिर से आंसू आ गए, पर अब ये दर्द के आंसू थे। उसने उस लाश के सामने कुछ पत्थर लाकर रख दिए और अपने आप में ही कुछ बड़बड़ाने लगी, जैसे उस बुढ़िया ने उसे कुछ मंत्र दिया हो। और कुछ देर तक बड़बड़ाने के बाद फिर छाया ने उस बच्चे की लाश को वहीं दफना दिया और फिर ठंडे दिमाग के साथ वो धीरे धीरे अपने घर की ओर बढ़ने लगी। छाया घर जाकर चुपके से एक कोने में सो गई। उसके दिमाग में रात भर एक ही बात घूम रही थी कि अब क्या होगा। जैसा उस बुढ़िया ने बताया था उसने सब वैसा का वैसा ही किया था। सुबह जब उसका पति उठा तो उसने देखा कि छाया एक कोने में सिकुड़कर सो रही थी। अब शराब तो उतर चुकी थी और छाया को उस हालत में देख उसके अंदर का इंसान शायद जाग चुका था। उसे रात के बारे में याद आया तो शायद बुरा भी लगा हो, तो उसने वहीं पड़ी एक चादर उठाई और उसके बदन को ढक दिया। तब उसका हाथ जब छाया के शरीर को लगा तो उसने देखा कि छाया का बदन तो बुखार से जल रहा है। तो वो छाया को वैसे ही उठाकर पास के गांव के ही एक हॉस्पिटल में लेकर चला गया। वहां गया तो डॉक्टर ने छाया को दिन भर एडमिट कर लिया और उसका इलाज किया। तब डॉक्टर ने नागेश को बताया कि उसकी पत्नी पेट से है, वो प्रेग्नेंट है और इसीलिए शायद उसे बुखार आया हो। नागेश डॉक्टर की बात सुनकर बहुत खुश हुआ था और फिर उसने वो बात छाया को बताई। उस बात को सुनकर पहले तो छाया बहुत खुश हो गई, पर कुछ ही देर में उसकी खुशी कहीं गायब सी हो गई। उसके दिमाग में बार बार वो रात वाली बात आने लगी। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि यह सब इतनी जल्दी कैसे हो सकता है। कल ही रात तो उसने वो सब किया था, पर फिर भी उसने वो बात नागेश को नहीं बताई। धीरे धीरे दिन बीतते चले गए। नागेश ने छाया की अच्छी तरह से देखभाल की, पर उस दौरान उन्होंने एक अजीब बात महसूस की कि छाया का पेट दो महीनों में ही बहुत बढ़ गया था। पर उन्हें लगा कि शायद जुड़वा बच्चे होने वाले हो और उन्होंने उस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। और बस कुछ चार ही महीने हुए थे कि छाया के पेट में बहुत जोर का दर्द उठा। उसकी हालत इतनी खराब थी कि उसे हॉस्पिटल लेकर जाने तक का वक्त नहीं था। तो गांव की कुछ औरतों ने पुराने तरीके से ही छाया की डिलीवरी करने का निर्णय लिया। घर के अंदर छाया की डिलीवरी चल रही थी, पर बाहर नागेश डिलीवरी को लेकर बहुत परेशान था और घबराया हुआ था। कुछ देर बाद ही घर के अंदर की सारी औरतें चीखते हुए ही बाहर दौड़ते हुए आई।
कुछ तो सीधे भागकर दूर चली गई। तब नागेश ने एक औरत को जबरदस्ती रोकते हुए पूछा, अरे क्या हुआ, बताओ तो सही। एक औरत ने बहुत अजीब शक्ल करते हुए कहा, पता नहीं क्या हुआ है, पर वो जो कुछ भी है वो, वो, वो बहुत भयानक है। नागेश भी उस बात को सुनकर चौंक गया और वो सीधे कमरे के अंदर चला गया। तो उसने देखा कि एक नन्हा सा बच्चा छाया की बगल में सो रहा है। छाया तो बेहोश पड़ी हुई थी और उस बच्चे का चेहरा एक कपड़े से ढका हुआ था। नागेश उस बच्चे के पास बढ़ा। कपड़े पर हर तरफ खून लगा हुआ था। नागेश ने धीरे से ही बच्चे के चेहरे से उस कपड़े को हटाया और जैसे ही उसने बच्चे को देखा उसे उल्टी जैसा हुआ। वो दौड़कर ही कमरे से बाहर चला गया। वो बच्चा था ही नहीं, किसी शैतान ने छाया की कोख से जन्म लिया था। इतना नन्हा बच्चा होकर भी उसे किसी जानवर की तरह नुकीले दांत थे। उसकी आंखें जानवर की तरह पीली थी और वो बच्चा अपनी जीभ से कपड़े पर लगे खून को चाट रहा था। ये सब देख नागेश अपने सर को हाथ लगाकर बाहर ही बैठ गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब उस बच्चे का क्या करे। वो वहीं बैठकर छाया के होश में आने का इंतजार करने लगा, पर तब तक गांव में चारों तरफ ये बात फैल गई थी कि छाया को लड़का नहीं शैतान हुआ है। और जैसे ही ये बात गांव के लोगों को पता चली, गांव के प्रमुख लोग नागेश के घर चले आए। पर नागेश ने उन्हें समझाने की बहुत कोशिश की कि एक बार छाया को होश आ जाए तो आगे क्या करना है वो निर्णय ले लेंगे, पर वो लोग बार बार बच्चे को दिखाने के बारे में बात कर रहे थे। आखिरकार उसने घर का दरवाजा खोल ही दिया और सामने का नजारा देख सारे के सारे लोग एक झटके में पीछे हट गए। वो बच्चा कुछ पल में ही रेंगने लगा था और वो रेंगते हुए ही उस कमरे में यहां वहां गिरे खून को चाट रहा था। वो देख अब नागेश बहुत बुरी तरह से डर गया। उस बच्चे को देख उसका कलेजा कांप उठा। उसने झट से ही कमरे का दरवाजा लगा लिया। बाहर आए लोग बहुत गुस्से में थे। वो तो उस बच्चे को ले जाकर खुद मार देना चाहते थे, पर नागेश ने किसी तरह उन लोगों को समझाया कि वो खुद उस बच्चे को ठिकाने लगा देगा। फिर एक एक कर लोग वहां से चले गए। देर रात छाया को होश आया। नागेश तब भी घर के बाहर ही बैठा हुआ था। असल में वो उस बच्चे से इतना डरा हुआ था कि अंदर जाने की उसकी हिम्मत ही नहीं हो रही थी। होश में आते ही छाया ने अपने आसपास देखा, पर उसे आसपास कोई बच्चा दिखाई नहीं दिया और वो जोर जोर से रोने लगी। उसकी आवाज सुन नागेश दौड़कर ही अंदर चला गया और उसने उससे पूछा, क्या हुआ, तुझे कुछ हुआ तो नहीं ना? तब छाया ने रोते हुए ही नागेश से पूछा कि उसका बच्चा कहाँ है। वो जानती है कि उसे बच्चा हुआ है। बेहोश होने से पहले उसने उस बात को महसूस किया था। तब नागेश ने घर में इधर उधर सब तरफ देखा, पर वो बच्चा घर में कहीं नहीं था। और फिर वो छाया के पास चला गया और छाया से कहा, तुझे बच्चा नहीं हुआ था पागल, शैतान हुआ था। बता तूने क्या किया है, ये ऐसा कैसे हुआ? हाँ?
लेकिन छाया फिर भी एक माँ थी और वो पहली बार माँ बनी थी। तो उसने कहा, मुझे मेरे बच्चों को देखना है, बताओ कहाँ है वो, क्या किया तुम लोगों ने उसके साथ? नागेश ने फिर चिल्लाते हुए कहा, छाया छाया होश में आ, वो बच्चा नहीं था, उसे जन्म के साथ ही जानवर की तरह नुकीले दांत थे, जानवर की तरह उसकी आंखें थी, और इतना ही नहीं, जब मैंने उसे देखा तो वो तेरा पड़ा हुआ खून चाट रहा था। अच्छा हुआ कि अपने आप ही वो आफत टल गई। पर छाया को यकीन नहीं हो रहा था कि नागेश जो कह रहा है वो सच है या झूठ है। पर वो एक बात अच्छी तरह से जानती थी कि उस रात उसने बुढ़िया के कहने पर क्या किया था। उसने बच्चे की चाह में एक अनजान शक्ति को जगा दिया था और तब से सब अजीब हो रहा था। अगले ही दिन उसका प्रेग्नेंट होना, दो महीनों में ही बच्चे का इतना बड़ा हो जाना और चार महीनों में ही उसकी डिलीवरी हो जाना, जो किसी भी आम औरत के साथ नहीं होता। इतना सब जानने के बाद भी छाया अपने बच्चों को देखना चाहती थी, उसे अपने सीने से लगाना चाहती थी, उसे एक मां की तरह प्यार करना चाहती थी और इसीलिए वो बार बार नागेश से बच्चे को लेकर आने की जिद कर रही थी। नागेश ने छाया को समझाने की बहुत कोशिश की, पर छाया उसकी बात मानने को राजी ही नहीं थी और फिर उसने गुस्से में ही कहा, ऐसा बच्चा पैदा करने से अच्छा था कि तू बांझ की बांझ रहती। और जब उसने ऐसा कहा तो अगले ही पल कोई चीज छत से उसके ऊपर आकर गिर पड़ी। नागेश ने हड़बड़ाते हुए पीछे देखा तो वो वो तो वो वही बच्चा था। जब तक नागेश अपने आप को संभाल पाता तब तक उस बच्चे ने उसके पैर को बहुत बुरी तरह से काट लिया था। उसके पैर का मांस का एक टुकड़ा उस बच्चे के मुंह में लटक रहा था और उसके मुंह से खून ही खून टपक रहा था, जिसे वो बार बार अपने हाथों से चाट रहा था। छाया वो देख बहुत चौंक गई, क्योंकि उसने कभी नहीं सोचा था कि उसका बच्चा सच में ऐसा होगा। नागेश डरकर पीछे पीछे हटने लगा और छाया को देखकर उसे उस बच्चे से बचाने की भीख मांगने लगा। वो सब देख छाया के दिमाग ने कुछ पल के लिए काम करना ही बंद कर दिया था। वो बच्चा धीरे धीरे खून को चाटते हुए नागेश के और पास चला जा रहा था। नागेश का पैर जख्मी होने की वजह से वो फिसलता हुआ पीछे पीछे हट रहा था। वो देख छाया किसी तरह लड़खड़ाते हुए अपनी जगह पर खड़ी हो गई और कमरे में सब तरफ उस छुरी को ढूंढने लगी जिससे उसने उस मरे हुए बच्चे की उंगली काटी थी। वो बच्चा और तेजी से नागेश के पास चला गया और उसने फिर से एक बार अपने नुकीले दांतों से उसके पैर का एक टुकड़ा काट लिया। अब नागेश बहुत जोर से चिल्लाया। यहाँ छाया अब भी उस छुरी को ढूंढ रही थी। नागेश दर्द के मारे वहां तड़प रहा था। वो अपने हाथों के बल पीछे पीछे हट रहा था। असल में उसके हाथ भी इतनी जोर से कांप रहे थे कि उसका हिलना भी मुश्किल हो गया था। उस बच्चे ने फिर एक बार अपना मुंह खोलते हुए नागेश की गर्दन को पकड़ने की कोशिश की और तभी छाया ने उस छुरी को शैतानी बच्चे के गले में घोंप दिया।
अगले ही पल वो बच्चा वहीं नीचे गिर पड़ा। नागेश अब भी दर्द से चीख रहा था, चिल्ला रहा था। छाया ने अपनी एक फटी पुरानी साड़ी को निकाला और उससे नागेश के पैरों के जख्मों को बांध दिया और फिर उसी बच्चे कपड़े में उसने उस शैतान बच्चे की लाश को लपेट लिया और उसे उठाकर वो घर से बाहर जाने लगी। तब नागेश ने उससे पूछा कि इतनी रात को कहाँ जा रही हो? तो छाया ने कहा, जहां से ये आया है वही दफनाने जा रही हूं। और वो ठंडे पैरों से घर से बाहर निकल गई। उसके बाद उस रात क्या हुआ किसी को कुछ पता नहीं चला, पर छाया लौटकर वापस घर नहीं आई। नागेश भी कुछ ही दिनों में उस घर को छोड़कर कहीं और चला गया। असल में गांव के लोगों ने उसे घर छोड़ने पर मजबूर किया था, पर गांव के लोग आज भी कहते हैं कि छाया आज भी अपने मरे हुए बच्चे को लेकर यहां वहां घूमती दिखाई देती है और वो लोगों को ये बताने की कोशिश करती है कि वो बांझ नहीं है, वो भी एक माँ है, एक शैतान बच्चे की माँ।